Hello guys, welcome to my channel autism and music. मैं हूं Komal Thakur, parenting and autistic child, और आज फिर से बात करेंगे hyperactivity के बारे में। तो इससे पहले मैंने hyperactivity के ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, जिसमें मैंने बेसिकली टू पॉइंट्स को डिस्कस किया था कि ये जो hyperactivity है, अगर आप लोग इसको टैकल करना चाहते हो तो बेसिकली आपको टू मोस्ट इंपॉर्टेंट और इफेक्टिव पॉइंट के ऊपर फोकस करना होता है, जिसमें हमारा फर्स्ट पॉइंट होता है कि हम बच्चे की जो एक्स्ट्रा एनर्जी है, फिजिकल एनर्जी है, उसको कैसे काम डाउन कर रहे हैं, उसको हम लोग कैसे मैनेज करेंगे। एंड सेकंड होता है कि हम बच्चे का जो स्ट्रेस और एंग्जाइटी लेवल है उसको हम लोग कैसे कम करेंगे, यानी बच्चे के ब्रेन को कैसे हम लोग रिलैक्स रखेंगे। तो ये दो पॉइंट्स के ऊपर कैसे वर्क करना है और hyperactivity को कैसे टैकल करना है, ये लिंक, इस वीडियो का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, जिसको आप ज़रूर चेक करेंगे, चेक करें प्लीज़। एंड आज हम लोग कुछ और पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे जो hyperactivity के रिगार्डिंग है। तो मुझे लगता है गाइस, ये मैंने अपने एक्सपीरियंस से सीखा है कि मैक्सिमम पेरेंट एक मिस्टेक करते हैं कि हम लोग वेट करते हैं कि hyperactivity जब काम डाउन होगी उसके बाद हम लोग बच्चे का लर्निंग स्टार्ट करेंगे, जबकि आप जितना मर्जी एफर्ट कर लो सिक्स सेवन ईयर्स तो लग ही जाते हैं hyperactivity को काम डाउन होने में, और वो भी तब जब आप ये जो मैंने आपको टू पॉइंट्स पहले बताए हैं इनके ऊपर जब आप लोग अच्छे से वर्क करते हैं तो डेफिनेटली सिक्स सेवन के ईयर के राउंड अबाउट बच्चे का जो एज होता है सिक्स सेवन ईयर्स का, वहाँ तक आते आते बच्चे का जो hyperactivity है वो थोड़ा मैनेज होने लग जाता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि वेट करते हैं, फिर क्या होता है कि सिक्स सेवन ईयर के बाद जब hyperactivity थोड़ा काम डाउन होती है तो फिर हम लोग सोचने लगते हैं कि अब कहाँ से स्टार्ट करें हम लोग। तो मैक्सिमम पेरेंट जो हैं वो ये गलती करते हैं कि जो लर्निंग है उसको डिले करते जाते हैं, डिले करते जाते हैं। गाइज, जब भी autism की बात होती है तो आपने एक बात बार बार सुनी होगी और वो होता है अर्ली इंटरवेंशन। क्यों बोला जाता है ऐसा? क्योंकि आपने देखा होगा कि नॉर्मल बच्चे भी जब दो या दो साल, एक साल, तीन साल के होते हैं तो उनको चीज़, उनकी जो चीज़ों को ग्रास्प करने की, सीखने की जो आ, मतलब कैपेसिटी होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो सेम बात हमारे ऑटिस्टिक बच्चों के ऊपर भी लागू होती है। जितना कम एज होता है ऑटिस्टिक बच्चे का उतना उसके चांसेस रहते हैं कि वो चीज़ों को जल्दी जल्दी सीखेगा। बाद में क्या होता है कि बच्चे स्टबन हो जाते हैं। जैसे अगर मैं अर्नव का एग्जांपल दूं तो अभी दस साल के बाद उसका एक अलग सा बिहेवियर है, मतलब एक अलग सा कैरेक्टर है। तो अभी हम लोग फोर्सफुली बच्चे को कुछ नहीं सिखा सकते हैं दस साल के बाद। तो डेफिनेटली मुझे उसको मतलब उसका वेट करना पड़ता है कि वो रेडी है कि नहीं है। अगर वो रेडी नहीं है तो मेरे लिए सिखाना बहुत मुश्किल है। तो डेफिनेटली उसको कन्विंस करना पड़ता है सिखाने के लिए। तो अभी जो है उसकी अपनी मर्जी भी मतलब उसका ध्यान भी हम लोगों को रखना पड़ता है। लेकिन जब छोटे बच्चे होते हैं, दो साल तीन साल का, मैं जानती हूँ बहुत मुश्किल होता है बिकॉज़ बच्चे बिल्कुल भी कोऑपरेट नहीं करते हैं। लेकिन स्टिल कुछ पेरेंट्स जो हैं तब डर जाते हैं और एक अलग सा मतलब उन डर जो है वो उनके ऊपर हावी होने लगता है कि नहीं, बच्चा बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिव है, हम नहीं सिखा सकते हैं, मैं नहीं कर सकती हूँ, कोई एक्सपर्ट ही कर सकता है, मुझे प्रोफेशनल थेरेपी की ही ज़रूरत है। सम टाइम कुछ पेरेंट्स ऐसा भी सोचते हैं। तो जाने अनजाने हम लोग अपने ही दिमाग को बार बार ये फीडबैक देते जाते हैं कि मुझसे नहीं होगा, मैं नहीं कर पाऊँगा। तो उस वजह से क्या होता है कि और ज़्यादा मुश्किल होती है। और वो autism जर्नी तो ऐसी है, मैंने भी देखा है, आप सबने देखा होगा, बार बार हम लोगों को फेलियर मिलते हैं। कई बार हम लोग इस तरह से डिमोटिवेट हो जाते हैं कि जैसे कि मतलब अब तो कोशिश करना ही बेकार है, कुछ मत करो, मतलब बिल्कुल मन नहीं करता है। ऐसे जो पल हैं वो आज भी मेरी लाइफ में आते हैं, आज भी मेरी autism जर्नी में ऐसे पल आते हैं। कई बार हम लोग निराश हो जाते हैं, लेकिन अब वो आदत पड़ चुकी है कि दो तीन दिन निराश रहेंगे, लेकिन उसके बाद फिर से मैं उसी एनर्जी से काम करने लग जाती हूँ। तो वो एक हैबिट बन चुकी है। तो सेम हैबिट आपको डालनी है गाइस, डिले नहीं करना है। जब भी आपको स्ट्रेस आता है कि बच्चा नहीं कर पा रहा है तो आप थोड़ा टाइम लें, अपने आप को थोड़ा रिलैक्स करें, उसके बाद फिर से कोशिश करें। कोशिश जो है उसको हमेशा आपको जारी रखना है। अब बात करते हैं कि एक hyperactivity, हाइपर एक्टिव अगर autisticchild है आपका, तो उसकी जो लर्निंग है उसके लिए आपको वेट नहीं करना है कि hyperactivity काम डाउन होगी तब मैं उसको लर्निंग स्टार्ट करूँगा। तो जो थेरेपीज़ हैं आप प्रोफेशनली करवा रहे हो या घर पे कर रहे हो, वो थेरेपीज़ अपना काम ज़रूर करती हैं। सिक्स सेवन ईयर तक आते आते hyperactivity काम डाउन हो जाएगी। उसके साइड वाइज आपको टाइम से बच्चे की लर्निंग जो है वो स्टार्ट कर देनी चाहिए। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि अर्नब सिवियर हाइपर एक्टिव था, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था, लेकिन उसके बाद भी हमने जैसे ही autism डायग्नोस हुआ था उसके बाद इमीडिएटली हम लोगों ने उसकी लर्निंग जो है वो स्टार्ट कर दी थी। तो इसमें कौन-कौन सी चीज़ें आपको हेल्प करेंगी एक हाइपर एक्टिव autisticchild को लर्निंग कराने के लिए? क्या पॉइंट्स हैं जिससे आपका काम थोड़ा इजी हो सकता है? थोड़ा इजी हो सकता है, लेकिन मुश्किल तो ज़रूर है, आसान तो नहीं होता है, लेकिन मैं आप लोगों को वो पाथ बता सकती हूँ जो मैंने फॉलो किया था। तो उसके बाद हालांकि उस टाइम पे मुझे ये रूटीन वूटीन का कुछ नॉलेज नहीं था कि ऐसा करने से ऐसा होगा, लेकिन मैंने अपने दिल में ये बना लिया कि अब तो डेली, उससे पहले मैं कुछ नहीं कर रही थी, autism डायग्नोस होने के बाद मैंने अपने दिमाग में ये बात मतलब ठान ली कि मुझे डेली उसके साथ काम करना है और डेली मैं उसको सिखाना स्टार्ट करूँगी, क्योंकि मुझे पहले से ही पता था कि दो ढाई साल में इसने कुछ नहीं सीखा है, इसका मतलब आगे इसकी लर्निंग जो है वो और डिले होगी और बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा इसको चीज़ों को सिखाने में। तो इससे बेटर है मैं धीरे धीरे कोशिश करके थोड़ा थोड़ा उसको सिखाने की कोशिश करूँ। तो उसमें मैंने देखा कि इसमें सबसे पहला जो रूल होता है आपका, डेफिनेटली जो फन एक्टिविटी होती है जिसमें बच्चा एंजॉय करता है, वो उसमें उसके टॉयज़ हों या जिस चीज़ को वो पसंद करे, उसी चीज़ से हम लोगों को स्टार्ट करना होता है। इसलिए आपको सॉर्टिंग की जो एक्टिविटीज़ हैं, आप ओटी में जाओगे तो सबसे पहले बच्चे को वही कराई जाती हैं, क्योंकि होता क्या है, इनसे बच्चों को बहुत मज़ा आता है। बच्चे इसको, बच्चों का जो है वो इंटरेस्ट इन चीज़ों में बहुत अच्छे से आता है। आप में से काफ़ी पेरेंट इस इस बात को मानेंगे और जिन्होंने ये चीज़ फॉलो की है और इस बात से एग्री करेंगे कि जो सॉर्टिंग एक्टिविटी है वो बहुत ही अच्छी होती है, बहुत इंटरेस्टिंग जो है एक्टिविटीज़ होती हैं जिसको ऑटिस्टिक बच्चे जो हैं वो ईजिली करना स्टार्ट कर देते हैं कुछ टाइम के बाद। तो उसी से आपको स्टार्टिंग करनी है। एक hyperactivity सॉरी एक हाइपर एक्टिव बच्चे को आप जब भी सॉर्टिंग के लिए बिठाओगे तो वो कुछ देर के लिए वो सॉर्टिंग ज़रूर करेगा, भले स्टार्टिंग में वो जस्ट फाइव मिनट्स के लिए करे, फिर टेन मिनट्स के लिए, तो धीरे धीरे आपको वो टाइम इंक्रीज़ करना होता है। ऐसा नहीं है कि फर्स्ट डे जो है, जैसे मेरे पास भी एक बच्चा आया था तो मेरी फ्रेंड का ही समझ लो आप, तो वो मदर थोड़ा डिमोटिवेट हो रही थी और डेफिनेटली उस बच्चे ने उस सॉर्टिंग में इंटरेस्ट दिखाया, उसको वो चीज़ समझ में भी आई, तो लेकिन उसने थ्री फोर मिनट से ज़्यादा जो है उस चीज़ को करना वो प्रेफर नहीं कर रहा था बच्चा। तो मदर को ऐसा लग रहा था कि नहीं ये देखो ये किसी भी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं लेता और किसी भी चीज़ को रेगुलरली नहीं करता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। बच्चा स्टार्टिंग में फाइव मिनट्स करेगा, नेक्स्ट टाइम वो धीरे धीरे टाइम जो है वो इंक्रीज़ होते जाता है और थोड़ा सा आपको बच्चे को बिठा के रखना है, उसको उठने नहीं देना है। वो टास्क मतलब बहुत सारी चीज़ें मत रखो। अगर आप चना और राजमा का ही सॉर्टिंग करा रहे हो, जैसे कि अर्नव को हम लोग करवाते थे, तो थोड़ा सा ही लो और वो आज आपने हाफ कटोरी भर के रखी है तो हाफ कटोरी का सॉर्टिंग उसको करने दो, फिनिश करने दो, ताकि उसको पता चले कि हाँ ये जो हाफ कटोरी है मुझे पूरा फिनिश करना है, उसके बाद मुझे उठना है। ठीक है, तो ये तो एक बेसिक है जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि एक स्टार्टिंग आप कहाँ से करते हो। एक हाइपर एक्टिविटी अगर आपका ऑटिस्टिक बच्चा है तो स्टार्टिंग आप कहाँ से करेंगे। हालांकि ये चीज़ मैक्सिमम पेरेंट को पता है, लेकिन अभी भी कुछ पेरेंट्स नए हैं तो मैं भी उनको नॉलेज ना हो, तो सॉर्टिंग से ही आपको स्टार्टिंग करनी होती है। दूसरी मेन पॉइंट, आपको अगर बच्चा हाइपर एक्टिव है तो आपको एक रूटीन बना के चलना होगा। बिलीव मी, अगर ये करेंगे तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि बच्चा लर्निंग के लिए रेडी ना हो। आपको एक रूटीन बना बनाना है अपने टाइम के हिसाब से। जब आप फ्री होते हैं डेली उसी टाइम पे और सेम प्लेस पे। ऐसा नहीं है कि घर में आप कहीं भी आज सोफे पे बिठाया, कल चेयर पे बिठाया, जहाँ भी आपको कन्वीनियंट लगता है वहीं सेम प्लेस पे बिठाना है। तो बेसिकली ये चीज़ें बच्चे को रिमाइंड कराती हूँ कराती हैं कि मुझे इस प्लेस पे बिठाया गया है तो उस इस प्लेस पे बैठ के मुझे क्या करना है, तो ऑटोमेटिकली बच्चे को पहले से ही वो चीज़ पता होती है कि मुझे क्या करना है, तो उसके लिए भी एडजस्ट करना जो है वो ईजी हो जाता है। इसलिए ऑटिस्टिक या हाइपर एक्टिव बच्चे के लिए जो रूटीन है उसको प्रेफर किया जाता है, क्योंकि ये चीज़ जो है इन बच्चों को पसंद आती है। तो ये चीज़ आप इसका ख्याल ज़रूर रखें। मैं आज तक एक फ़िक्स रूटीन ही फॉलो कर रही हूँ, उसकी जो लर्निंग है उसका एक फ़िक्स रूटीन है, उसी टाइम पे और उसी प्लेस पे बैठ के उसको कराती हूँ। तो बिलीव मी मुझे कभी मुश्किल नहीं आई उसको किसी भी चीज़ के लिए मनाने के लिए कि हाँ अभी उसको सिखाना है तो उसको मुझे रेडी करना है। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ईजी हो गई मेरे लिए। तो हालांकि बाकी के टाइम वो वैसे ही हाइपर एक्टिव रहता, इतना हाइपर एक्टिव भी कि जब हम लोग सोते हैं, सोते थे तो उस टाइम पे भी वो हमारी बॉडी के ऊपर ही कूद रहा होता था। मतलब आप दिन में तो सोने का नाम ही मत लो, रात में भी स्लीपिंग डिसऑर्डर होते हैं। तो हाइपर एक्टिव जो है, hyperactivity basically dopamine level उसका कम सिक्रेशन होता है इन बच्चों के ब्रेन में, तो वो भी रिस्पॉन्सिबल होता है hyperactivity के लिए। तो डोपामिन लेवल को आप फिजिकल एक्सरसाइजेज जो होती हैं, जिसमें आपकी साइकिलिंग हो, वॉकिंग हो, स्लाइडिंग हो, उन सब चीज़ों से आपको मैनेज करना है। जिम बॉल एक्सरसाइजेज हैं, उन सब चीज़ों से आपको जो एनर्जी है और जो डोपामिन लेवल है उसको मेंटेन रखना है। तो रूटीन आप फॉलो करेंगे। दूसरा, इस तरह से क्या होता है कि आपको दिन में मतलब लर्निंग के लिए एक थोड़ा टाइम आप लोग थेरेपी करेंगे। ओटी जो रहता है, जो आप अगर प्रोफेशनल कर रहे हो तो भी घर में आपको वो सेशन रिपीट करने होते हैं। ऐसा नहीं होता है कि आपने अगर प्रोफेशनल थेरेपी प्रेफर की है, सेलेक्ट किया है तो आप थेरेपी सेंटर में ही उसको करेंगे। प्लान दिए जाते हैं और अगर आपको प्लान नहीं मिल रहा है तो जो सेशन आपको थेरेपी सेंटर में करवाया जा रहा है उसी को आपको रिपीट करना होता है घर में। और अगर आप घर पे ही करते हो तो भी एक घंटा तो आपको उसके लिए चाहिए ही चाहिए। तो धीरे धीरे जो है स्टार्टिंग में आपको एक हाइपर एक्टिव जो बच्चा होता है ना, उसको स्पीच के लिए आपको स्टार्टिंग में जो है स्पीच है और जो लैंग्वेज है उसके ऊपर पहले वर्क नहीं करना होता है गाइस। पहले बच्चे को हम लोगों को रेडी करना होता है। स्पीच तो आप जो स्पीच थेरेपी है वो तो आप करवा ही नहीं सकते अगर बच्चा हाइपर एक्टिव है तो। डेफिनेटली ये जो सॉर्टिंग वगैरह होता है, ये से ये जो है वो सिटिंग टॉलरेंस के लिए ही ये एक्टिविटी कराई जाती हैं। और मैं प्रेफर भी नहीं करूँगी कि आप स्टार्टिंग में ही सीधा पकड़ के बैठ जाओ, विजुअल पकड़ के और बच्चे को लैंग्वेज के ऊपर वर्क करने लग जाओ। नहीं, ये सब आपको तब स्टार्ट करना है जब आप बच्चा जो है वो आपके थोड़े कंट्रोल में आ जाए, आपको थोड़ा सुनना जो है वो स्टार्ट कर दे, आपके साथ बैठना स्टार्ट कर दे, आपको थोड़ा सा फॉलो करना स्टार्ट कर दे, उसके बाद आप वो चीज़ कीजिए। पहले स्टार्ट करेंगे तो क्या होगा, बच्चा सीखेगा नहीं और आप डीमोटिवेट होंगे, तो वो अगेन आपको एक स्ट्रेस और डिप्रेशन में भेज देगा। तो वो चीज़ आप मत करो, वो चीज़ें करो। ये जो सॉर्टिंग वगैरह होता है, पजल वगैरह होता है, ये जो भी ड्राइंग वगैरह है, या फिर जो थेरेपी में एक्टिविटीज़ कराई जाती हैं, एक पाथ बच्चे को फॉलो करना है, जो पाथ वाली एक्टिविटीज़ होती हैं, ये सबसे क्या होगा, बच्चा फ़न करेगा, इंजॉय करेगा और डेफिनेटली इंजॉय करेगा। आपके साथ एक बच्चे का रिलेशनशिप जो है वो बिल्डअप होने लगता है और बच्चा जो एक लोनलीनेस की जो दुनिया है उसको थोड़ा सा साइड में कर देता है और आपके साथ वो थोड़ा सा घुलने मिलने लगता है और एक बॉन्ड स्ट्रांग होता है, तो डेफिनेटली कुछ टाइम के बाद वो आपको सुनना भी स्टार्ट कर देता है। तो आज भी मैं मैसेज पढ़ती हूँ, अभी भी मैंने एक मैसेज पढ़ा कि कमेंट पढ़ा कि मेरा बच्चा फाइव इयर्स सिक्स ईयर का हो गया है, वो बोलता भी नहीं है, पढ़ना तो दूर की बात है। गाइज अगर आप अपने दिमाग में कुछ भी चीज़ सोच रहे हो कि मैं अपने बच्चे को ये सिखाना चाहता हूँ, तो उस चीज़ को स्टार्ट कीजिए। ये लिमिट लेके मत बैठिए कि मेरे बच्चे में ये प्रॉब्लम है, ये नहीं कर पाएगा, बच्चा बोल नहीं पाता है तो क्या हुआ, वो पढ़ नहीं पाएगा। ये कौन सा रिलेशन है अगर बोल नहीं पाता है तो? तो ये मुझे नहीं लगता कि किसी भी चीज़ को सिखाने के लिए कोई भी चीज़ बैरियर होती है। नहीं, टाइम ज़रूर लगता है। अगर माइल्ड है, मॉडरेट है, कुछ भी समस्या है, टाइम लग सकता है कि ऐसा, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप एक बैरियर बना के चलो कि हो ही नहीं सकता। नहीं, ट्राई कीजिए। मेरे साथ कई बार ऐसा हुआ है कि मैंने अपने दिमाग में ये लिमिट बिठा के रखी कि नहीं, अर्नब का लेवल इतना ही है, इससे लेवल इसके आगे जाऊंगी तो वो नहीं सीख पाएगा। और काफ़ी चीज़ें जो है मैं मैंने बहुत ज़्यादा लेट शुरू की। अभी रिसेंटली मैंने उसको चाय बनाना सिखाया, एक दो हफ्ते में वो परफेक्टली उसका रेसिपी बिल्कुल शेड्यूल से जितने भी इंग्रेडिएंट उसमें डालने हैं, एक कप पानी डालना है, बहुत अच्छे से सीख गया। लेकिन काफ़ी टाइम पहले अगर मैं स्टार्ट करती तो भी वो सीख जाता, लेकिन मैंने अपने दिमाग में ये लेवल बना के रखा है कि नहीं, अभी वो इन सब चीज़ों के लिए रेडी नहीं है। तो समटाइम्स हम लोग यही सोचते रहते हैं, तो वो चीज़ से आप थोड़ा बाहर निकलिए। कुछ भी है, आप बैठिए, बच्चों के साथ एक्टिविटीज़ कीजिए, बच्चे ज़रूर कोऑपरेट करते हैं। बस दिमाग में, आप अपने दिमाग में कुछ भी लिमिट लेके मत बैठिए और अपने ऊपर भरोसा कीजिए कि मेरे से ज़्यादा एक्सपर्ट कोई नहीं है। बस आपको ये समझना है कि अगर मैंने सोचा है तो मैं कर ज़रूर लूँगा। और डेफिनेटली जब आप किसी प्रॉब्लम की सोल्यूशन के बारे में सोचते हैं तो सोल्यूशन कहीं ना कहीं से हम लोगों को मिल ही जाता है। हम लोगों के टाइम पे तो कोई यूट्यूब वगैरह कुछ भी नहीं था इतना ज़्यादा गाइस, तो जो भी हम लोग करते थे वो क्यों होता था, क्योंकि बार बार हम लोग सोचते रहते थे कि कोई हेल्प नहीं है, कहीं से कुछ नॉलेज नहीं मिलता था। तो बार बार हम लोग रात दिन दिमाग में यही सोचते थे कि ये चीज़ कैसे कराएंगे, ये चीज़ कैसे कराएंगे, और डेफिनेटली वो सोल्यूशन निकलते जाते थे। समटाइम्स हम लोग फेल होते, समटाइम्स हम लोगों को बहुत बड़ी कामयाबी मिल जाती। तो इसी तरह से ये जर्नी चलती गई और आज भी हम लोग वही सोल्यूशन ढूंढते रहते हैं कि अब इसके आगे हम लोग कैसे हम लोगों को कैसे चलना है। तो ये ना सोचें कि बच्चा हाइपर एक्टिव है तो वो कुछ नहीं सीख पाएगा। अर्नब इसका एग्जाम्पल है गाइज। वो थेरेपी में जाता था एक घंटे के लिए, तो कुछ टाइम के बाद एक घंटे आराम से अपना सेशन कर लेगा, मेरे साथ वो लर्निंग कर लेगा। पार्क में जाके वो सारी एक्टिविटीज़ जो भी फिज़िकल एक्सरसाइजेज होती हैं, दिन में मैं दो बार उसको वो थेरेपी का सेशन भी रिपीट करवाती थी।
तो उसको बाकी बाकी का टाइम आप देखो तो वो वैसे ही जंप करता घर में, पूरा दिन वो नहीं बैठेगा, रात को भी नहीं सोता है, नहीं सोता था, सॉरी अभी वो सब प्रॉब्लम नहीं है, अभी तो वो नौ नौ बजे तक सो, सुबह सोया रहता है। तो ये जो hyperactivity है इसके जो मेन रीज़न जो है वो यही बोले जाते हैं कि एक डोपामिन लेवल कम सीक्रेट सीक्रेट होता है, दूसरा जो स्लीपिंग डिसऑर्डर होते हैं इनमें रात को भी नहीं सोएंगे, दिन में भी नहीं सोएंगे, तो इससे जो है वो hyperactivity जो है वो और ज़्यादा बढ़ती है। तो अगर आप लोग फिज़िकल एक्सरसाइजेस को भी प्रेफर करते हैं, फिज़िकल एनर्जी है उसको भी वन आप डेली बेस पे करते हैं और बच्चे को अच्छे तरीके से एंगेज करके रख रहे हैं। अगर लर्निंग आपने स्टार्ट कर दी है, एक हाइपर एक्टिव बच्चा है तो बिलीव मी आप दोनों ही चीज़ों को मैनेज कर पा रहे हो। फिज़िकल एक्सरसाइजेस कराना आसान है, साइकिलिंग सिखाइए, वॉकिंग सिखाइए, पार्क में स्लाइडिंग कराइए, तो जिम बॉल एक्सरसाइजेस हैं, सब कुछ ये कराइए, तो फिज़िकल एनर्जी का हम लोग फिर भी उसको ईजिली मैनेज कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा जो चैलेंजिंग पार्ट होता है वो यही होता है कि हम लोग ब्रेन को कैसे इंगेज करेंगे। तो ये जो लर्निंग एक्टिविटीज़ हैं इसको भी आपको मान के चलना है स्टार्टिंग से ही कि ये दूसरा पहलू है hyperactivity को टैकल करने के लिए। तो मुझे दोनों ही चीज़ों को साथ में लेके चलना है, ना कि मुझे वेट करना है कि hyperactivity काम डाउन होगी उसके बाद मैं स्टार्ट करूँगी। नहीं, आपको मुश्किल आएगी, लेकिन बच्चा जो है वो बहुत जल्दी एक दो हफ्ते में आप वो चीज़ देखोगे। अगर आप डेली सॉर्टिंग का ट्राई कर रहे हो तो सिटिंग टॉलरेंस जो है वो बच्चे अचीव कर लेते हैं। लेकिन वही है, ऐसा नहीं करना है कि आज कराया कल नहीं कराया, आज सुबह कराया कल शाम को कराया, नहीं। एक फ़िक्स रूटीन रखिए, एक फ़िक्स प्लेस रखिए, सॉर्टिंग से स्टार्ट कीजिए, सिटिंग टॉलरेंस डेफिनेटली बच्चे का आ जाएगा। और बाकी सब अगर आप लोगों को देखना है गाइस, काफ़ी चीज़ें मैंने शेयर की हैं अर्नब के बिहेवियरल इश्यूज़ के बारे बारे में, जो पार्क में मैं उसको उसके साथ वर्क करती थी बिहेवियरल इश्यूज़ को टैकल करने के लिए, उसको चीज़ें सिखाने में, और hyperactivity को भी कैसे हम लोग हैंडल करते थे उसके ऊपर और भी वीडियोस हैं, तो आप मेरी प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। इस बार मैंने काफ़ी नोटिस किया कि काफ़ी लोगों को थोड़ा आइडिया नहीं है कि चैनल को कैसे विजिट करते हैं। कुछ लोगों को पता है लेकिन कुछ लोगों को नहीं पता है। जैसे कि मैंने पिछली बार कम्युनिटी पोस्ट का जिक्र किया था जिसमें स्कूलिंग के रिगार्डिंग डॉक्यूमेंट हैं, तो कमेंट में लोग मुझसे पूछ रहे थे कि कम्युनिटी पोस्ट कहाँ होता है, तो ये चैनल के बीच में ही होता है। जैसे अगर आप अभी ये वीडियो देख रहे हैं तो इसके नीचे एक लोगो बना हुआ है, चैनल प्रोफाइल एक फ़ोटो है, अर्नब और मेरा जो फ़ोटो है उसके ऊपर आपको नीचे क्लिक करना है।
उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप सीधा चैनल पेज पे पहुंच जाएंगे और चैनल पेज पे जाके ही आपको टॉप पे ऑप्शन आते हैं जिसमें वीडियो होम होता है। सबसे पहले home, video, short video, playlist and then community post. थोड़ा सा स्लाइड करना पड़ेगा आपको तो वो कम्युनिटी पोस्ट भी आपके सामने आ जाता है। तो बेसिकली वो चैनल के बीच में ही होता है। तो इस तरह से आप विजिट करके प्लेलिस्ट सेक्शन में भी जा सकते हैं, जहाँ पे आपको बहुत सारे वीडियो में, जैसे मेरा 250 के करीब वीडियो है तो आपको 250 के वीडियो में वो चीज़ जो है वो ढूंढनी नहीं पड़ेगी। जो पर्टिकुलर आपका इंटरेस्ट का वीडियो है आपको वो एक बहुत कम वीडियोस के बीच में ही वो वीडियो जो है वो मिल जाएगा अगर आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाते हैं। तो ये मेरे चैनल के लिए भी अप्लीकेबल है और किसी और का चैनल है तो भी आप वहाँ पे भी आपको सेम चीज़ ही करना है। सो आई होप ये सब चीज़ें आपको हेल्प करेंगी and thank you for watching this video.